ऐसा क्यों है कि कोई कोई restaurants में बहुत सारी भीड़ होती है और कोई कोई restaurants में एक भी कस्टमर नहीं होता? ऐसा क्यों होता है कि बहुत बार एक restaurant में आप अगर जाएं कुछ खाना खाने के लिए तो आपको आधा घंटा वेट करना पड़ता है, बाकी आप अगर दूसरे कोई restaurant में जाएं तो आप तुरंत जाके वहाँ पे खा सकते हैं। क्या खासियत है ऐसे restaurants की जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर खाना खाने के लिए लाइन लगाते हैं? ये आज हम बात करने वाले हैं। आज का हमारा टॉपिक है how to get more customers in your restaurant. आपके restaurant या Food Business या कोई भी टाइप का आपका खाद्य पदार्थ का बिजनेस हो, वहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर कैसे लेके आए, ये आज का हमारा टॉपिक है। अगर आप कि ये Food Business में इंटरेस्ट रखते हैं या आपका अगर खुद का कोई restaurant, क्लाउड किचन या कोई भी टाइप का Food Business हो, तो ये वीडियो एंड तक देखें, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप आपके Food Business में ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स ला सकते हैं। मेरा नाम GOPAL KAMATH है और मैं एक रेस्टोरेंटर हूँ, होटेलियर हूँ और फाउंडर हूँ गेट Your Restaurant का, जहाँ पे हम लोग आपको सिखाते हैं खुद का Food Business कैसे स्टार्ट करें और उसे कैसे प्रॉफिटेबली चलाएं, ये सब हम आपको सिखाते हैं। अगर आप नए हैं और ये वीडियो देख रहे हैं तो तुरंत मेरे चैनल को ज्वाइन कीजिए, उसका नाम है गेट Your Restaurant. अगर आप ये वीडियो पेज पे देख रहे हैं तो ये पेज ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ और अपने फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। और इसके अलावा भी आपको कोई भी चीज़ जाननी हो Food Business के बारे में, भले वो restaurant होने दीजिए, क्लाउड किचन होने दीजिए, होम किचन होने दीजिए, कोई भी टाइप का restaurant होने दीजिए, आप नी-, नीचे के कमेंट सेक्शन में आपका सवाल पूछ सकते हैं और मैं सवाल पढ़ के आपको उसके ऊपर अलग से एक वीडियो, अगर ये सवाल बहुत ही कॉमन है और ये सवाल अगर बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो मैं उसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए आज के हॉट टॉपिक पे चलते हैं। उसका नाम है कैसे आप आपके restaurant में या कोई भी Food Business में ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स ला सकते हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपने आपके कस्टमर्स के साथ में कनेक्ट करना है। ये सबसे बड़ी गलती कर देते हैं लोग, खास, खास करके restaurant ओनर, कि जब भी उनका फोकस, जब भी उनका restaurant क्राउडेड हो जाता है या जब भी उनका restaurant, अ, अच्छा चलने लगता है, तभी उनका फोकस जो है वो कस्टमर से उठ के ऑपरेशंस की तरफ जाता है। हालांकि एज एन ओनर आपने देखना चाहिए कि सब चीज़ें टाइम पे मिल रही है कि नहीं, बट 70% आपका फोकस जो है वो आपके कस्टमर रिलेशनशिप में होना चाहिए, क्योंकि वो कस्टमर्स जो आ रहे हैं वो आपके साथ में आके खाना खाने आ रहे हैं और खाना उनको सब जगह, सब होटल्स में खाना मोर और लेस सेम मिलता है, कोई जगह पे अच्छा मिलता है, कोई जगह पे बुरा, बट वो टेस्ट की बात होती है। आपका restaurant बाकी restaurant से कैसे अलग होगा, उसका एक ही मात्र कारण है और वो है आपका, आपके कस्टमर के साथ में रिलेशनशिप। आप कैसे उनको ट्रीट करते हैं, कैसे उनको ग्रीट करते हैं, कैसे उनको फील कराते हैं, कैसे उनका एक्सपीरियंस है, उस चीज़ से वो डिसाइड करेंगे अगली बार आपके Restaurant में आना है या नहीं आना है। खाना तो आपका अच्छा होना ही चाहिए, क्लीनलीनेस होना चाहिए, ये सब चीज़ें तो आपने टेकन फॉर ग्रांटेड लेनी चाहिए और ये सब चीज़ें तो होनी ही चाहिए। लेकिन उसके अलावा आपका आपके कस्टमर के साथ में जो फिजिक जो पर्सनल कनेक्ट है और उनका उनको ऐसा फील करना कि नहीं मैं ये ओनर से बात करता हूँ, ये मैं मैनेजर से डायरेक्ट बात करता हूँ, ये जो फीलिंग है, ये फीलिंग एक अपनापन क्रिएट करती है और वो आप चुंबक की तरह आपके कस्टमर्स को आपकी तरफ लेके आती है। सेकेंड पॉइंट है एक्साइटिंग मेनू क्रिएट करना। बहुत बार बहुत सारे Restaurant में पेल मेनू होता है, वही आलू मटर, वही भिंडी मसाला, वही है। एक्साइटिंग मेनू क्रिएट कीजिए, नए नए डिशेस लॉन्च कीजिए, नए नए कॉम्बोज बनाइए, नए नए चैलेंजेस क्रिएट कीजिए। कोई अगर आप एक्साइटिंग चीज़ें आपके Restaurant में बनाएंगे नहीं तो सामने वाले को बार बार आने के लिए क्यों रीज़न मिलेगा? ये आपने एज अ कस्टमर बोल के सोचना चाहिए, ये आपने एज एन बिजनेस ओनर नहीं, एज अ एंड यूजर बोल के सोचना चाहिए। इसके लिए सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्रिएटिंग एक्साइटिंग मेनू। कोई तो एक्साइटमेंट क्रिएट कीजिए ताकि आपका कस्टमर बार बार आपके Restaurant में आए और आपके सर्विसेज को खा सके। तीसरा है, और ये मेरा पर्सनल फॉर्मूला है, Q plus Q plus P is equal to C. इसका मतलब है quality plus quantity plus right pricing is equal to customers. आपने बराबर क्वालिटी देना है, अच्छा क्वालिटी देना है, क्वांटिटी भी सब्सटेंशियल देना है, एकदम कम भी नहीं, एकदम ज़्यादा भी नहीं, और प्राइसिंग रीजनेबल होना चाहिए आपके क्वालिटी और क्वांटिटी के हिसाब से। उसके ये तीनों देखने के बाद आपके कस्टमर्स बढ़ते जाएंगे, ये हमेशा ध्यान में रखिएगा। अगर आपका क्वालिटी घट गया, क्वांटिटी बढ़ गया तो भी कोई मतलब नहीं है। क्वालिटी अगर अच्छा है आपका, क्वांटिटी बहुत ही कम है तो भी कोई मतलब नहीं है। क्वालिटी क्वांटिटी अच्छा है बट प्राइसिंग बहुत महंगा है तो भी कोई कस्टमर नहीं आने वाला। ये तीनों चीज़ें परफेक्ट होनी चाहिए, उसके बाद ही कस्टमर आपके पास आएगा। चौथा पॉइंट है ऑलवेज कीप प्रमोटिंग। ऐसा मत सोचिए एक बार आपका Restaurant अच्छा चलने लगा तो मेरे Restaurant को एडवर्टाइजिंग की जरूरत नहीं है। सबसे बड़ी गलती करती है Restaurant ओनर्स या Food Business Owners, ये एडवर्टाइजिंग को एक एक्सपेंस मानते हैं। एडवर्टाइजिंग ये एक्सपेंस नहीं है, एडवर्टाइजिंग ये आपके ब्रांड में इन्वेस्टमेंट है। आप जब भी नए नए लोगों की तरफ पहुंचते हैं, नए नए कस्टमर्स की तरफ पहुंचते हैं, कस्टमर्स की तरफ आपके एडवर्टाइजिंग के थ्रू पहुंचते हैं, तो आप उनमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप उनके दिमाग में आपके होटल के बारे में एक आइडिया डाल रहे हैं, वो एक इन्वेस्टमेंट है। वो कब आगे जाके जब भी कस्टमर आपके इधर आएगा और वो खाएगा तो ज़रूर वो इन्वेस्टमेंट आपका दुगना तिगना होके सेल्स में कन्वर्ट होके आपका प्रॉफिट बढ़ाएगा। ये भी हमेशा ध्यान में रखिएगा। पांचवा पॉइंट है ask for restaurant video reviews. ये एक नई चीज़ मैंने स्टार्ट की थी और ये मेरे restaurants के लिए बहुत अच्छी चल रही है। और मैं अभी जो कोचिंग प्रोग्राम चलाता हूँ, ये कोचिंग प्रोग्राम में मैंने मेरे स्टूडेंट्स को करने को कहा और वो उनके लिए भी काफ़ी अच्छी चल रही है। बहुत बार क्या होता है कि कस्टमर आपका खाना बहुत अच्छा होता है, आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होता है, लेकिन वो नए लोगों को पता नहीं होता है, क्योंकि हम लोगों ने जो पुराने लोग, जो पुराने कस्टमर है जिन्होंने खाया है उनसे हमने फीडबैक ही नहीं लिया है। तो आप उनको रिक्वेस्ट कर सकते हैं कस्टमर को, अगर ज़रूरत पड़ा तो एक हाथ गुलाब जामुन एक्स्ट्रा दे दीजिए, एक हाथ पापड़ एक्स्ट्रा दे दीजिए, लेकिन उनको वो अगर हैप्पी रहेंगे तो बोले सर प्लीज़ एक वीडियो में आप आ, आपका रिव्यू देंगे। They will be happy to give it. अगर उनको आपके Restaurant के लिए अच्छा लग रहा है और उनका Restaurant के लिए काफ़ी प्यार है तो वो हंस के आपको एक वीडियो रिव्यू देंगे। यही वीडियो रिव्यू आप आपके इंस्टाग्राम पेज पे, आपके फेसबुक पेज पे डिस्प्ले कर सकते हैं, आपके एड्स में डिस्प्ले कर सकते हैं और नए कस्टमर्स को आपके बारे में बता सकते हैं, ताकि वो आके आपको वो आके आपका आपके खाना चखे। एक बात ध्यान में रखिएगा हमेशा, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, एडवर्टाइजिंग को हमेशा एक जो नया कस्टमर है वो हमेशा डाउटफुल नज़र से ही देखेगा, क्योंकि एडवर्टाइजिंग ये हम एज एन बिजनेस ओनर हमारी खुद की तारीफ कर रहे हैं, तो कस्टमर हमेशा फिफ्टी परसेंट उसको एक डाउट के नज़र से ही देखेगा। लेकिन अगर कस्टमर रिव्यू सामने जाएगा, अलग अलग लोग अगर आपके खाने की तारीफ कर रहे हैं, ये अच्छा लगा, वो अच्छा लगा, क्लीनिंग अच्छा लगा, तो कस्टमर हमेशा कस्टमर पे भरोसा ज़्यादा करता है, बिजनेस ओनर पे कभी भी कम भरोसा करता है। तो ये जो आपका ऐड है उसका कॉम्बिनेशन होना चाहिए, फीडबैक और एडवर्टाइजिंग का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, हमेशा ध्यान में रखिए। छठा पॉइंट है डिलाइट योर कस्टमर्स। हमेशा आपके कान खुले रखिए और मान लीजिए आपके कस्टमर में एक टेबल बैठा है और उसमें से एक का बर्थडे है, तो एक छोटा सा केक आप कॉम्प्लीमेंट्री दे दिया, एक दो गुलाब जामुन आपने कॉम्प्लीमेंट्री, खीर कॉम्प्लीमेंट्री दे दी, तो ये वो खीर की कीमत होगी दस बीस तीस रुपए, वो जाने के लिए मत सोचिए, क्योंकि ये शॉर्ट टर्म थिंकिंग हो गया। लॉन्ग टर्म थिंकिंग ये है कि कस्टमर को इतना अच्छा फील होगा कि कस्टमर बोलेगा यार ये मैंने तो कुछ बोला भी नहीं, इसने मेरे को कॉम्प्लीमेंट्री दे दिया। So always delight your customers. छोटी छोटी चीज़ों से ही कस्टमर खुश होता है और वो छोटी छोटी चीज़ें आपको बार बार करती रहनी है, जिससे आपके कस्टमर आपकी तरफ जुड़ते जाए और उनको लगे कि ये होटल ओनर और ये होटल सिर्फ पैसा कमाने के लिए यहाँ पे नहीं बना है, ये हमारे केयरिंग के लिए बना है। और ये मैं जेन्युइनली बोल रहा हूँ, आपने जेन्युइनली कस्टमर को केयर करना चाहिए। कस्टमर के सेल्स के वजह से, कस्टमर आके आपको खाने खाना देने की वजह से उनसे जो प्रॉफिट होता है उससे आप आपके सैलरीज, आपका लाइट बिल, आपका रेंट वगैरह भरते हैं और आपको खुद को प्रॉफिट होता है। तो कस्टमर को अगर आप हैप्पी कर, ये तो आपका फर्स्ट प्रायोरिटी होना चाहिए कि आपने कस्टमर को हैप्पी करना चाहिए। सातवां पॉइंट है फोकस ऑन बल्क ऑर्डर्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फोकस है। बहुत बार क्या होता है, लोग अलग इंडिविजुअल ऑर्डर के पीछे रहते हैं, बल्क ऑर्डर्स में एक झटके में आपको आ, सेल हो जाता है, उससे आपका प्रॉफिट भी बढ़ता है और बल्क ऑर्डर्स में आप ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को रीच कर पाते हैं। और मान लीजिए आपने सौ लोगों को आपकी पाव भाजी खिलाई, सौ लोगों में से दस लोगों को इतनी अच्छी लगी कि वो और जाके दस लोगों को बोल दिया उन्होंने, तो कितना आपका फ्री में एडवर्टाइजमेंट होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बल्क ऑर्डर्स, बहुत बार मैंने Restaurant ओनर देखा है बल्क ऑर्डर वो लोग लेते ही नहीं है। अरे यार इतना नहीं बनाएगा, मेरे पास टाइम नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। टाइम निकालिए, ये you are in the business of pleasing your customers, you are in the business of delighting your customers. Lakshmi को नाम मत बोलिए, क्योंकि एक बार आपके मार्केट में नाम हो गया कि यार ये बहुत एरोगेंट है, ये बहुत एटीट्यूड वाला है, तो फिर कोई कस्टमर आपकी तरफ आने वाला नहीं है। आपका एटीट्यूड बदलिए ताकि आपका बैंक बैलेंस और आपका प्रॉफिट बढ़ सके। आठवां पॉइंट है अवॉइड ट्रबल मेकर्स। बहुत बार होता है कि बहुत ही इरिटेटिंग कस्टमर आता है और वो हमेशा आपको तकलीफ देते रहता है। आ, मैंने भी ये बहुत बार देखा हुआ है, कोई you know एक बार मान लीजिए आपने उनका सुन लिया तो बार बार आके वो आपको तकलीफ देते रहेंगे। तो आपको ऐसे टाइम पे थोड़ा सा स्ट्रिक्ट रहना है, उनको प्यार से साइड में लेना है, बोलना है sir we will not be able to serve you, आप अगर आपका बिहेवियर चेंज नहीं करेंगे तो कृपया करके यहाँ पे मत आइए। मुझे मालूम है ये मैं बहुत ही अगेंस्ट ये बोल रहा हूँ, मैं अगेंस्ट एथिक्स बोल रहा हूँ, बट जब भी कोई कस्टमर उसके उसके आ, उसके थिंकिंग की वजह से अपने को तकलीफ देने आए और वो देख के बाकी के चार कस्टमर को इनकन्वीनियंस हो, तो ये आपने कतई ही बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। प्यार से बोलिए, मैंने मैं कोई नहीं बोल रहा हूँ कि आपने एरोगेंट होना चाहिए आपके कस्टमर के साथ में, आप प्यार से बोलिए उनको और उनको बोलिए sir we will not be able to serve you, आपको दो तीन बार हमने चांस दिया बट आप आप यहाँ पे आके बहुत ही हल्ला गुल्ला करते हैं, इससे हमारे बाकी कस्टमर को तकलीफ होता है, इसके बाद हम आपको सर्व नहीं कर पाएंगे। एज अ बिजनेस ओनर आपका भी राइट है कि आप सब कस्टमर्स को हैप्पी रखें, और अगर एक कस्टमर आपको इरिटेट कर रहा है, वो अगर बिहेव नहीं कर रहा है, तो प्यार से उसे आप सर्विस अवॉइड भी कर सकते हैं, उसको आप सर्विस डिनाई भी कर सकते हैं। It is your right as an business owner, okay, ठीक है। उसके बाद नौवां पॉइंट है अवॉइड फ्रीक्वेंट डिस्काउंटिंग। बहुत बार मैंने देखा है कि बिजनेस ओनर्स बार बार डिस्काउंट देते रहते हैं। देखिए डिस्काउंट के लिए सिर्फ इसके लिए मैंने एक अलग वीडियो भी बनाया हुआ है। डिस्काउंटिंग का कारण होना चाहिए और वो कारण है ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर की तरफ पहुंचना, या फिर एक स्पेसिफिक दिन के लिए, मान लीजिए वैलेंटाइन डे है या फिर आपका रंगपंचमी, एक दिन के लिए आपको वो डिस्काउंट देना होता है। अगर वो कंटिन्यू आप डिस्काउंट रखेंगे तो आप प्रॉफिट नहीं करेंगे, और अगर आप प्रॉफिट नहीं करेंगे तो आप पैसा नहीं निकाल पाएंगे और आपका होटल नहीं चलेगा। और फाइनली दसवां पॉइंट है, आपके टीम को आपको हैप्पी रखना है। कृपया ध्यान रखिए कि आपका जो स्टाफ है वो स्टाफ ही आगे जाके आपके कस्टमर के साथ में भी, so staff is basically your first customer. जो आपका रियल कस्टमर है वो आपका सेकंड कस्टमर है, बट फर्स्ट कस्टमर आपका स्टाफ है। तो स्टाफ को हमेशा हैप्पी रखिए, उनकी जो जो नीड्स है उनके उनको रिस्पेक्ट दीजिए, उनको टाइम पे सैलरी दीजिए, उनके लिए केयर कीजिए, उनसे बात कीजिए, उनको उनसे आप अगर दिल से जुड़ेंगे नहीं तो वो आपके कस्टमर्स को भी बराबर सर्विस नहीं दे पाएंगे। वो बोलेंगे अगर मे, मेरा ओनर ही मुझे बराबर ट्रीट नहीं कर रहा है तो मैं किसके लिए ये कर रहा हूँ, मैं क्यों कस्टमर को ट्रीट करूँ। तो हमेशा ध्यान रखिए, अगर आप आपके स्टाफ को अच्छा ट्रीट करेंगे तो ही जाके स्टाफ आपके आगे जाके कस्टमर को ट्रीट करेगा। सो ये दस पॉइंट अगर आप फोकस करेंगे तो आपके कस्टमर्स ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेंगे। इसके बाद अगर आप सीरियस है आपके कस्ट आपके Food Business को स्टार्ट करने के लिए, कोई भी टाइप का Food Business होने दीजिए, अगर आप कोई क्लाउड किचन खोलना चाहते हैं, कोई Restaurant खोलना चाहते हैं, या इवन आप एक ओनर है कोई Food Business के और आप उसको स्केल करना चाहते हैं, उसको ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं, उसमें ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाना चाहते हैं, तो मैं मैं एक कोचिंग प्रोग्राम रन करता हूँ जिसका नाम है restaurant launch launch formula coaching program, R L F C P. I know नाम काफ़ी बड़ा है। <laughs> तो ये वेबसाइट पे जाइए W W W dot gopal kamath dot in और चेकआउट कीजिए। ये एक सिर्फ वीडियो कोर्स नहीं है, ये एक कॉम्बिनेशन, ये कोचिंग प्रोग्राम एक कॉम्बिनेशन है step by step video course का, और इसके साथ में हर वीक मैं लाइव आता हूँ जूम पे ऑन ट्यूसडे, मंगलवार को या कोई भी दिन जब जब भी डिसाइड हो, वीक में एक बार मैं लाइव आता हूँ और शाम को छः बजे फेस टू फेस आपसे बात करता हूँ और आपके प्रॉब्लम्स के लिए हम लोग साथ में सोल्यूशन ढूंढ के निकालते हैं। ये मेरा कमिटमेंट है आपको। और बाय द वे ये जो लाइव सेशंस है ये मेरे लाइफ टाइम के लाइव सेशन है। जब तक आप जिंदा है या जब तक मैं जिंदा हूँ और आप मेरे कोचिंग प्रोग्राम में, आपको कोई आ, आ, कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आए, कभी भी कोई भी आपको सवाल आए, आप वो जूम सेशन ज्वाइन कर सकते हो और मेरे से डायरेक्ट फेस टू फेस आके आप बात कर सकते हो। तो कृपया करके देखिए ये वाला कोचिंग प्रोग्राम। आप अगर सीरियस है आपका खुद का Restaurant Business स्टार्ट करने में या फिर आपका खुद का एग्जिस्टिंग Food Business को ऑप्टिमाइज करने में, W W W dot gopal kamath dot in पे जाइए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर आप ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में, ताकि जो लोग आपके साथ है या आपके नेटवर्क में है जिनको Food Business में इंटरेस्ट है या उनको चालू करना है तो उन्हें पता तो चले कि यार एक होटल ओनर है, एक Restaurant ओनर है, वो ही सिखा रहा है। बहुत बार क्या होता है कि आजकल मैं देखता हूँ इतने सारे गुरुज हो गए हैं जो सिखा रहे हैं, लेकिन उन्होंने ज़िंदगी में कभी एक भी होटल नहीं खोला। <laughs> बट एनीवेज वो वो पॉइंट नहीं है। तो कृपया करके ये वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, take care.